दोस्तों लास्ट टाइम मैंने जब वीडियो बनाई थी ना पिछले साल top four at Mister Olympia की, वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई थी और कई लोगों ने कहा था जिस तरीके से मैंने उसमें जजिंग के बारे में बताया था पॉइंट्स के बारे में रखा था आ, वो चीज़ देख के आप लोगों को काफ़ी एक अलग चीज़ पता लगी। वैसे तो मैंने वहाँ पर यही बताया था कि किस तरीके से पॉइंट्स ब्रेकडाउन हुआ था पिछले साल के Olympia के एथलीट्स का। जजेस ही कंफ्यूज नज़र आ रहे थे और वो बिल्कुल ज़ाहिर भी हो रहा था उनके पॉइंट से क्योंकि Phil Heath Hadi Choopan Brandon Curry की प्लेसिंग बहुत ही इधर उधर कर रहे थे। आज भी हम टॉप फोर का ही एनालिसिस करेंगे, काफ़ी टाइम हालाँकि हो गया, लेकिन भाई मिस्टर Olympia को हम लोगों ने अभी भी बात कर करके एक तरह से ज़िंदा रखा हुआ है और इसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। दोस्तों मेरा इसमें ना अभी तक तो ये कहना था कि जजेस बहुत सारी चीज़ों को काउंट करते हैं, फैक्टर्स वगैरह इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन अभी कुछ पिछले सालों से और ख़ास तौर से पिछले हफ्ते से जब से हमने जजिंग देखी Olympia की, ऐसा पता लगा कि जजेस बहुत ही लिमिटेड जगह पर स्कोर्स देते हैं, स्कोरिंग करते हैं एथलीट्स की, और इधर उधर घुमा करके ही उनको कंपैरिजन में ही देख लेते हैं कि किसको आगे किसको पीछे रखना है। तो ऐसा लग रहा है कि मेरी जॉब भी लगभग वैसी वैसी सी हो गई है, बहुत ईजी सी हो गई है। तो यहाँ पर हम लोग भी वही करते हैं और इन चारों बॉडी बिल्डर्स का कंपैरिजन करेंगे, पोज बाय पोज देखेंगे। दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में, यही आज का टॉपिक है। आप कैसे हैं सब? मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं all about Olympia YouTube channel. आगे बढ़ते हैं और इसके ऊपर हम बात करते हैं। तो हमने देखा प्री जजिंग में तो हार्डी को उन्होंने अलग ही रख दिया था, बस टॉप टू सेलेक्ट करे। फाइनल्स के अंदर इन्होंने हार्डी को भी इंक्लूड करा और बिल्कुल लास्ट कॉल आउट आते आते इन्होंने हंटर लब्राडा को भी इंक्लूड कर लिया, जिससे जाहिर हो गया था कि टॉप फोर यही रहने वाले हैं। अब निक बाहर थे, लेकिन उनका कंपैरिजन भी मैं करूंगा हंटर से बाद में। लेकिन इन चारों में कौन सबसे ज़्यादा पोजेस को जीत रहा था वो ज़रा हम वीडियो में देख लेते हैं। और ये सब फोटोज़ के बेस पर ही मैं करने वाला हूँ जो मेरे सामने है, ये एनपीसी न्यूज़ ऑनलाइन से ली हुई। सच बात बताऊँ, पैकेजेस इतने अलग हैं ना इन तीनों के। एक बॉडी जो कि टॉप टू बॉटम एकदम श्रेडेड और कंप्लीट सी नज़र आती है, यानी हार्डी। एक बॉडी जो कि अपर बॉडी डोमिनेंट है, यानी कि ब्रैंडन, और बहुत अच्छी फुलनेस और फ्लो दिखाती है। एक बॉडी ऐसी जो कि लोअर बॉडी डोमिनेंट है और अगेन कंडीशन उतनी ज़्यादा नहीं। तो पैकेजेस बहुत अलग अलग। ऐसे में जजेस को मैं सही बता रहा हूँ, कन्फ्यूजन कम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपकी प्रायोरिटी क्या है इससे डिसाइड हो जाएगा जहां पर आप उसको एथलीट को प्लेसिंग पे डाल दोगे। अभी तक ये माना जाता था कि जजेस साइज और कंडीशनिंग को मिला करके देखते हैं और यही गेम माना जाता था, पर अभी प्रायोरिटीज़ बहुत ही क्लियर है कि हमें साइज सबसे पहले चाहिए, कंडीशन हो ना हो उससे उतना फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो इसीलिए मेरे हिसाब से बहुत ईजी हो जाता है बिग रैमी को पिक करना और डेफिनेटली इसलिए उनको ऑलमोस्ट परफेक्ट स्कोरिंग दी है, फाइनल्स में तो मिली ही थी। और इसी साइज़ और फुलनेस को आगे रखते हुए उन्होंने ब्रैंडन को यहाँ पर सेकंड प्लेसिंग दी। तो बहुत ईजी जजिंग थी। जजेस ऑन पेपर्स इस बात को समझा भी रहे हैं, एक बड़ा गैप दिखेगा आपको रैमी से लेकर के हार्डी शुपन के पॉइंट्स में, क्लियर फ़र्क पता लगेगा, तो कंफ्यूजन तो कहीं नहीं है। खैर और आगे हम बात करेंगे, यहाँ पर फिलहाल हम लोग बात करते हैं पहले पोस्ट से। दोस्तों क्योंकि एक जनरल रूल होता है बॉडी बिल्डिंग का जो आज तक हम देखते हैं कि कंडीशनिंग प्लस साइज दोनों देखे जाते हैं, उसी को देखते हुए हार्डी शुपन को यहाँ पर इस वाले पोज को जीतना चाहिए था। आपको याद होगा पिछले साल रैमी जीते थे ना तो मैंने ये बात बोली थी कि रैमी सबसे ज़्यादा डिजर्विंग विनर है, क्योंकि वो चीज़ दिख रही थी और सभी लोगों ने बात मानी, हैंड्स डाउन वो चीज़ वैसे थी। इस बार रैमी उतने कंडीशन हमें नहीं दिखाई दिए जितना कि पिछले साल थे, और ये बात खुद उनके कोचेज ने, सारी बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री ने एक्सेप्ट किया, बावजूद उसके वो जीत गए, जो कि अच्छी बात है अपने आप में। बट हमने रैमी पिछले साल से और बेहतर एक्सपेक्ट किए थे, जिसका कि ठीक उल्टा इस साल हुआ। खैर यहाँ पर मैं फर्स्ट पोज ये वाला दूंगा हार्डी शुपन को नंबर वन, सेकंड पर मैं रखूंगा बिग रैमी को। हालांकि ब्रैंडन का फ्लो ज़्यादा अच्छा है लैट्स का और स्मॉल वेस्ट का रैमी के comparatively, but Brandon lower body में है ही नहीं एक तरह से, तो उस वजह से वो थर्ड प्लेसिंग पर चले जाएंगे और चौथे पर रहेंगे हंटर। अगेन ये चेस्ट अप करके फ्रंट डबल बाइसेप वाली चीज़ मुझे रैमी की समझ नहीं आई। 2013 वाली तो आपने फोटो देखी थी पिछली वीडियो में, मच बेटर रैमी थे, वेस्ट भी एकदम अंदर कंट्रोल में थी, जो कि अभी भी करते हैं, और ऑब्लिक्स को ये सक कर लेते हैं अंदर साइड से, बट पता नहीं क्यों ये चेस्ट अप करके इस पोज को मारते हैं और उस वजह से वाइड वेस्ट और अपर लेट्स इनके दिखने शुरू हो जाते हैं। वहीं ब्रैंडन जब हिट करते हैं उनके बाइसेप्स बहुत ही फुल लगते हैं इस पोज के अंदर में, और लेट्स वगैरह वेस्ट तो आपको पता ही है। हंटर का ही one of the worst pose आप कह सकते हो, जिसमें कि निक वॉकर से इनका बेहद ज़्यादा बार कंपैरिजन किया गया और हंटर हर बार उनसे मात खाते हुए नजर आए, और लोगों ने कहा क्यों इनको यहाँ पर डाला, निक को नहीं। लेकिन अब बार बार वही हार्डी के लेग्स पे निगाह जा रही है, इतने स्ट्राइटेड डीप कट्स वाले लेग्स आप कैसे वाला पोज हार्डी से छीन सकते हो। खैर अगले पोज पे मैं चलता हूँ, फ्रंट लेट स्प्रेड। अब मुझे पता नहीं अगर आप लोगों ने भी ये चीज़ नोटिस करी है कि नहीं, बिग रैमी का ये पोज ऐसा है कि जिसको कि आपको आप हरा ही नहीं सकते, पर इस साल मुझे ऐसा लगा कि रैमी के लेट्स उतने बड़े नहीं हैं, और इसके पीछे मुझे दो वजहें लगती है। ऐसा लगता है कि रैमी के लेट्स या तो ठीक से खुलते नहीं अब इस वाले पोज में, या फिर वो छोटे हो चुके हैं। और मेरी पूछो तो मैं बोलूँगा दोनों ही बातें हैं। हमने पिछले साल के आर्नोल्ड में जब बिग रैमी को देखा था तो इनके लेट्स ये इतने बड़े खोल नहीं रहे थे, खासतौर से तब से ही हो रहा है जब से इन्होंने चैड निकोल्स के अंडर कोचिंग लेनी शुरू करी, डेनिस जेम्स इनको ट्रेन करते हैं, क्योंकि रैमी के लेट्स के बारे में दुनिया जानती है कि वो इतने बड़े हैं, अगर ठीक से ना भी खोले तो भी इस पोज को जीत लेंगे। तो इसलिए हम तब से देख रहे हैं कि रैमी बहुत जगह पर फ्रंट लेट स्प्रेड में अपने एब्स को टाइट कर लेते हैं और उस तरीके से ओपन नहीं होते, कभी हो जाएंगे कभी नहीं होंगे। और इसी के साथ साथ इस बार हम लोग ये भी देख रहे हैं कि इनकी जो लेट्स है ना, I think जो उनका राइट साइड वाला लेट है वो उतना शायद बड़ा रहा नहीं, या फिर उसमें मसल डिफॉर्मिटी कोई आ चुकी है, ठीक जैसे कि इनकी लोअर बैक की मसल्स गायब हो चुकी है। 2018 तक बिल्कुल ठीक थी, 2013 में तो बहुत ही अच्छी थी, सेड्रिक मैकमिलन जैसे लगती थी। 2020 से वो वहाँ पर झुर्रियाँ आनी शुरू हो गई थी, मसल्स गायब सी होनी शुरू हो गई, और अभी तो गायब ही हो चुकी हैं। तो लोअर बैक इनकी जो मसल्स है ना वो पॉप नहीं करती, वहाँ पर वो है ही नहीं। अब ऐसा क्यों हुआ मुझे नहीं मालूम। मैं आपको याद दिला दूँ, सेम रॉनी कोलमैन के साथ हुआ था। पहले उनका एक लेट गया और उनका लेफ्ट लेट पहले गया था, और बाद में फिर वो पूरी लोअर बैक तक डिटोरिएट कर गया। रॉनी को नर्व डैमेज था। अब क्या ऐसी चीज़ भी बिग रैमी के साथ होनी शुरू हो गई है? क्या ये इनिशियल फेज में है? पॉसिबिलिटी बनती है।
क्योंकि लोअर let's गायब होने शुरू हो गए हैं, उनका एक तरफ का लेट छोटा होना शुरू हो गया है, जो कि डेफिनेटली कोई भी बॉडी बिल्डर नहीं चाहेगा। रॉनी का जब एक लेट छोटा होने लगा तो उन्होंने दूसरे लेट को भी ट्रेन करना बंद कर दिया ताकि वो सिमेट्री बनी रहे, और इसलिए उनके दोनों लेट सिकुड़ करके डेक्स्टर जैक्सन से भी छोटे रह गए थे। 2007 तक ये हालत थी। तो ये चीज़ हमें और दोस्तों क्लियर हो जाएगी अगले साल तक, सब कुछ पता लग जाएगा। लेकिन होपफुली हम चाहेंगे कि रैमी का रेनिंग जो करियर इस वक्त पे चल रहा है उस टाइम पे ऐसी कोई चीज़ ना हो। तो इस पोस्ट को मैं अभी भी रैमी को ही दूंगा, पर बहुत खुशी के साथ नहीं, क्योंकि उनसे much condition body builder Hadi Choopan कोने में दिखाई दे रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा वाइड है और डीप कट्स दिखा रहे हैं। तो चांसेस कुछ भी हो सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आप पहले देखो ब्रैंडन करी के हाथ, उनमें फुलनेस, राउंडनेस, शोल्डर्स में कितनी अच्छी है, पर रैमी के आर्म्स आप उसके बाद देखो ये स्किनी लगने लगते हैं इस पोज में। इसलिए रैमी को ये एक और वजह है कि ये वाला पोज इस तरीके से हिट ना करके पूरे अपने शोल्डर ऊपर उठा के और जैसे एग्जैक्टली वो पहले करा करते थे वैसा करें। साइड चेस्ट, साइड चेस्ट पिछली बार का रैमी का फिनोमिनल पोज था, इस बार फिनोमिनल नहीं है, जीतने लायक ज़रूर है अगर मैं सही बोल रहा हूँ तो। चेस्ट में डेफिनेटली उतने स्ट्राइशंस नहीं दिख रहे और ट्राइसेप्स में उतना साइज अभी भी नहीं दिखता, और उनके आर्म्स इसी वजह से तो रैमी के छोटे लगते हैं और लेग्स ओवरटेक कर जाते हैं। तो चैड निकोल्स ने बात बोली भी है कि रैमी को और ट्राइसेप्स डेवलपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी नेक्स्ट ईयर। इसके बाद बात करूँ मैं हार्डी शुपन मुझे सबसे ज़्यादा इस पोज में इंप्रेस कर रहे हैं दूसरे एथलीट से, क्योंकि वो अगेन टॉप टू बॉटम बिल्कुल एक एक लाइन और फाइबर दिखा रहे हैं अपने ऑब्लिक्स के अंदर भी। तो फिर से फ्रंट लेट स्प्रेड की तरह हार्डी यहाँ पर भी एक बहुत अच्छा चैलेंज देते हुए नजर आ रहे हैं। तो पोज बहुत ही कंफ्यूजन भरा है, किसी भी साइड जा सकता है, क्योंकि एक और बार मैटर ये करेगा कि आप थिकनेस और साइज ज़्यादा देखना चाहते हो या फिर लाइन्स। और इस पोज के अंदर हंटर लबराडा की आपने हालत देखी, बिल्कुल दब गई उनकी चेस्ट। इसके बाद अगर बात करूँ बैक डबल बाइसेप पोज की, back double bicep pose big Ramy का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर स्टिल डोमिनेट कर रहा है, क्योंकि लैट्स में जो थिकनेस, बचे हुए लैट्स में जितनी थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा है अभी भी। अच्छी बात यह भी रैमी के ग्लूट्स और हैम्स जितने ज़्यादा हार्ड है ना, वो भी और किसी एथलीट के यहाँ पर लाइनअप में नहीं लगते। लिटरली इन्होंने यहाँ पर इंप्रूवमेंट करी है अपने पिछले साल से। तो इसको आप मसल मैच्योरिटी चीज़ ज़रूर बोलोगे, लेकिन रैमी मुझे लोअर बॉडी में बहुत ही ज़्यादा एकदम खतरनाक लगे। वहीं ब्रैंडन की बात करूँ, ब्रैंडन भी मुझे पिछले साल वाले ज़्यादा अच्छे लगे थे इस वाले पोज में, और उनकी बैक में ना सेपरेशन ज़्यादा गहरा था। हार्डी शुपन पिछले साल सॉफ्ट थे इस पोज में, इस बार ज़्यादा टाइट लग रहे हैं। और ओवरऑल इस वाले पोज में अगर मुझे देखना हो तो रैमी ही सबसे ज़्यादा अच्छे हैं। हार्डी मुझे सेकंड नंबर पर इसमें काफ़ी अच्छे लगे क्योंकि अगेन कंप्लीट बॉडी आ रही है। ब्रैंडन तीसरे पर और चौथे पे हंटर। हंटर भी इस पोज में अच्छे लग रहे हैं, पर ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा है उनकी। एक्चुअली ऑयल ज़्यादा नहीं था, उनको पसीने ज़्यादा आने लग गए थे, वो ना वाटरी ज़्यादा हो रहे थे, फाइनल्स की बात हो रही है ये, तो उस टाइम पे ऐसा था इनके साथ, और ये सब चीज़ें वीडियो में दिखाई दे रही थी। ये देखो लेट स्प्रेड में हंटर कितने ज़्यादा एकदम पानी में नहा गए हैं बिल्कुल। लेट स्प्रेड डेफिनेटली रैमी का ही जाएगा, पर बहुत ज़्यादा शोल्डर्स को अभी ये राउंड करने लग गए हैं, और स्टिल तब भी ऐसा नहीं है कि इनकी बैक का डोमिनेंस ज़्यादा हो दूसरे एथलीट से। पहले रैमी की बैक ना आउटस्टैंडिंग जाती थी, अभी हंटर भी उन लेट्स में उतना बराबर लगभग बैठने लग गए हैं।
और हार्डी तो बहुत ही ज़्यादा खुल जाते हैं, पता नहीं उनकी विड्थ का राज क्या है। तो यस, इस पोज को पहले रैमी लेंगे, फिर हार्डी लेंगे इस पोज को, उसके बाद ब्रैंडन का नंबर लगेगा, देन हंटर। साइड ट्राइसेप आता है, most subjective pose of body building, मतलब इसमें आपकी प्रेफरेंस कितनी भी बदल सकती है, आप किसी भी पार्ट को देख करके साइड ट्राइसेप उस बॉडी बिल्डर को जिता सकते हो। रैमी सबसे पहले अपने लेग्स को टाइट करके खड़े हो जाते हैं, हाँ भाई वहीं पर ही ध्यान जाएगा, फिर ट्राइसेप्स, क्योंकि उनके ट्राइसेप्स स्मॉल है तो वो उसकी मदद कम लेते हैं और बाकी के पार्ट्स ज़्यादा एक्सपोज करते हैं। ब्रैंडन की लोअर बॉडी एक तरह से एग्जिस्ट करती नहीं, उनकी अपर बॉडी की खूबसूरती और वो फ्लो, उसके कारण वो साइड ट्राइसेप दिखाते हैं। हालांकि उनका ट्राइसेप कोई इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, डेफिनेशन ही उतनी नहीं है। हार्डी शुपन के ट्राइसेप्स एकदम क्लियरली विजिबल है और वो पूरी मसल्स भी अपने ऑब्लिक्स की एकदम दिखाते हैं अच्छे से। लेग्स के अंदर भी उनके बैंड्स, IT bands और लाइन्स एकदम क्लियरली विजिबल है। पर सबसे अच्छा इस पोज को अगर कोई हिट करता है ना अपनी तरफ से, वो है हंटर लबराडा। मतलब अभी उनका पोज बेस्ट इसलिए नहीं लगता है क्योंकि उनकी बॉडी उस लेवल तक नहीं पहुंची है, लेकिन हिट करने वाली जो बात है वो हंटर को पता है किस तरीके से हिट करना। तो उनके ट्राइसेप्स में स्ट्राइशंस भी आएंगे, चेस्ट डाउन करके करते हैं इसलिए चेस्ट बड़ी लगती है और एब्स एकदम कसे हुए, लेग्स में IT band दिखते हैं और कैफ्स एकदम उनके टाइट रहते हैं। तो इसीलिए ये चारों ही बॉडी बिल्डर्स काफ़ी जगह अपने अलग अलग चीज़ें दिखा करके इस पोज़ को जीतने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे हिसाब से रैमी स्टिल इस पोज़ में आगे रहेंगे, पर बहुत और भी बॉडी बिल्डर्स जो कि काफ़ी उनको यहाँ पर क्लोज कर रहे हैं, जैसे ब्रैंडन करी, बट लेग्स नीचे नहीं है, तो I think Hardy Schupan इस पोस्ट को यहाँ पर सेकंड नंबर पर ले लेंगे। फिर हंटर लबराडा बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है और उसके बाद मैं ब्रैंडन करी को डालूंगा। अब अगेन दोस्तों ये फोटोज़ वीडियोज़ ना बहुत ज़्यादा अलग अलग ओपिनियन फॉर्म कर देती हैं, इसीलिए फोटोज़ में देखने से एक ओपिनियन फॉर्म होता है, वीडियो में देखने से दूसरा, और अगर लाइव बैठ के देख लिया ना तब तो ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाएगा। तो हमारे पास जो है हम उसी को देखते हैं, यहाँ पर ओपिनियन बना रहे हैं। हो सकता है यहाँ पर कंडीशनिंग इतनी ज़्यादा हो हार्डी शुपन की कि यहाँ पर वीडियो के बावजूद जो हमें बिग रैमी अच्छे लग गए, हम हार्डी को ही सिर्फ देखें, तो पॉसिबिलिटी बदल सकती है, सिर्फ वहाँ पे देख के ये चीज़ पता लगेगी। खैर अगले पोस्ट पे चलते हैं, एब्डोमिनल्स एंड थाई। तो बिग रैमी का एब्डोमिनल्स एंड थाई इस बार बहुत क्लियर नहीं था, वेस्ट तो एकदम सकिन कर लेते हैं वो साइड से भी जैसे मैंने बताया, पर हार्डी तबाह कर रहे हैं इनको इस पोज में। आई I mean mean, ये तो इमेजेस भी एकदम क्लियरली बता पा रही है किस लेवल की कंडीशनिंग रही होगी यार इस एथलीट की। रैमी के एप्स क्लियर नहीं है और उतने गहरे नहीं लग रहे जितने कि हमने पिछले साल देखे थे, और उससे पहले और ज़्यादा गहरे होते थे। अब रैमी के ऐप्स धीरे धीरे करके कम गहरे होने लग गए, ऐसा लग रहा है मुझे। लेग्स वाटरी है और कंडीशनिंग इन तीनों एथलीट्स में सबसे ख़राब रैमी की है। ब्रैंडन भी इस पोज में काफ़ी अच्छे लगते हैं मेरे हिसाब से। यहाँ पर क्लियर कट हार्डी शुपन ही इस पोज को जीतेंगे, और अगर साइज़ वाइज देखना है तो रैमी ठीक है, फिर Brandon and then Hunter Labrada. दोस्तों मोस्ट मस्कुलर में जिसने मुझे इस बार सबसे ज़्यादा हैरान किया वो तो ब्रैंडन करी। ब्रैंडन ने करीबन अपने 16 पाउंड्स मसल मास बढ़ा है, जो कि उनके कोच का कहना है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। उन्होंने कहा कि हमने इतना ज़्यादा मसल मास बढ़ाया जिसकी वजह से उनको ये फुलनेस मिली। और मैंने सबसे अच्छा क्रैब मोस्ट मस्कुलर अभी इस साल ब्रैंडन करी का देखा, मतलब कई सालों से हम मिस कर रहे थे। लास्ट फिल हीथ ये पोज अच्छा मारते थे और रोली विंकलर अपने ज़माने में अच्छा मारते थे, लेकिन उसके बाद से क्रैब वाला करने वाला कोई एथलीट नहीं आया। क्रैब मोस्ट मस्कुलर करने में दम लगता है, दम लगता है मतलब अच्छा नहीं लग सकते आप उतना ज़्यादा। काया ग्रीन कितने ख़राब लगते थे, हार्डी शुपन कितने ज़्यादा ख़राब लगते हैं, बिग रैमी अच्छे नहीं लगते इस पोज में, बिल्कुल उनके बॉडी में एक फाइबर नहीं दिखता पिछले साल जब कर रहे थे, इसलिए बिग रैमी ने पोज करना बंद कर दिया। हंटर लब्राडा इस वाले पोज को नहीं करते हैं, सिर्फ ब्रैंडन करी कर रहे हैं। इस पोज को करते दौरान सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके शोल्डर्स सबसे ज़्यादा राउंड और फुल हो, तीनों हेड्स बराबर से अगर डेवलप नहीं होंगे आप अच्छे नहीं लगने वाले। फिर उसके बाद बारी आती है चेस्ट की, जो कि आमतौर पे हम देखते थे रोली विंकलर की तब जाती थी, बट शोल्डर्स के मुकाबले वो शोल्डर्स के बलबूते पे इस पोज को जीत लिया करते थे। लेकिन ब्रैंडन तो चेस्ट में भी खा रहे हैं और शोल्डर्स में भी बहुत ही उमदा लग रहे हैं। तो वो ये मैंडेटरी ज़्यादा है नहीं, अलग अलग तरीके से आप कर सकते हो। रैमी इसको अपने स्टाइल से करते हैं जो कि काफ़ी इंप्रेसिव लगते हैं। हार्डी बहुत अच्छे नहीं लगते और हंटर तो इसमें मुझे क्रैप लगे। तो मेजोरिटी पोजेज में मैंने बिग रैमी को ही ऊपर रखा है और इसके अंदर आप देख सकते हो कि एक बॉडी बिल्डर कंडीशन है जैसे हार्डी और दूसरे मासिव है जैसे कि रैमी। एक वजह मुझे इसके पीछे ये भी दिखाई देती है कि जो फोटोज़ या वीडियोज़ हम देखते हैं उसी से हमारा परसेप्शन बनता है और लाइव हमने इनको देखा नहीं, तो ऐसी पॉसिबिलिटी भी हो सकती है कि कई जगह पर हार्डी शायद साइड ट्राइसेप या फिर फ्रंट लैट स्प्रेड में भी इवन जहाँ पर मैंने रैमी को ही जिताया, एक्चुअल देखने से पता लगे कि हार्डी वहाँ पर जीत रहे हो क्योंकि कंडीशनिंग इतनी ज़्यादा हो। तो इसीलिए यहाँ पर बहुत मुश्किल है कहना कि इन दोनों में से किसको ऊपर रहना चाहिए था। पर्सनली मैं कंडीशनिंग की तरफ हमेशा ही ज़्यादा जाता हूँ, ओवरऑल बॉडी में फाइबर कितने वो चीज़ देखता हूँ, तो मैं इसलिए हार्डी को रखना चाहता था। आ, लेकिन ब्रैंडन मैं किसी भी सिचुएशन में यहाँ पर नहीं रखूँगा ऊपर। अगर मुझे रैमी वर्सेस ब्रैंडन करना पड़ जाता तो भी मैं ब्रैंडन को ना रख के रैमी को ही ऊपर रखता, और अगर मुझे ब्रैंडन वर्सेस हार्डी करना होता तो मैं हार्डी को ऊपर रख देता। चाहे मास मॉन्स्टर को जज करना हो या फिर एक कंडीशन बॉडी को ऊपर लेकर आना हो, दोनों में से कहीं पे भी वो ब्रैंडन लाई नहीं करते। तो अगर वीडियो की मैं बात करूँ कि क्या रैमी डिजर्व करते थे जीतना, इसका जवाब मैं आपको ईजी तरीके से देता हूँ। दोस्तों बॉडी बिल्डिंग का ना एक कल्चर रहा है अपना। कल्चर ये कहता है कि बॉडी बिल्डिंग है एक सब्जेक्टिव स्पोर्ट जिसमें कि कुछ भी सही और कुछ भी गलत नहीं है, बस हमारे ओपिनियन के ऊपर है। जजेस का वहाँ पर एक ओपिनियन था कि हमें एक बड़ी फिजिक चाहिए, कंडीशन हो, क्वालिटी हो मसल्स में ज़रूरी नहीं, लेकिन बड़ी फिजिक चाहिए। उनका वहाँ पे डिसीजन मैटर करता था, उन्होंने वहाँ पर जजिंग दे दी और उसके ऊपर अब आप कुछ नहीं कह सकते। हमारे यहाँ पर कहना है कि नहीं, हमें तो कंडीशनिंग और साइज़ दोनों मिला करके चाहिए, अच्छी बात है, पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारा ओपिनियन मैटर करता ही नहीं है। कल को उनकी प्रायोरिटी बदल जाएगी, वो किसी और को जिता देंगे। तो डिज़र्व कौन करता है ये डिपेंड करेगा कि ऑडियंस ज़्यादातर क्या चाहती है आज के ज़माने में। अगर आपको लगता है बिग रैमी का ठीक था जीतना तो डिजर्विंग है, अगर कुछ लोगों को लगता है नहीं हार्डी शुपन को जीतना चाहिए था तो डिजर्विंग नहीं है। आंसर तो यही है, क्योंकि बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन तो अब हो चुका है ओवर, अब जनता जज कर रही है और ऐसे में ज़्यादातर जनता जो मानेगी वही सही होगा और वही डिजर्विंग कहलाएगा। तो आई थिंक ये था मेरा सिंपल सा आंसर, ये आप लोग डिसाइड करोगे। अब सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल पार्ट की यानी निक वर्सेस हंटर की बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आज के स्पॉन्सर और आज के प्रोडक्ट की बात कर लेते हैं। दोस्तों ये आता है एब्जॉर्ब की तरफ से Whey Protein Pro. इन्होंने अभी ये नया प्रोटीन लॉन्च करा और सीरियसली मुझे बहुत पसंद आ रहा है। वजह क्या है, ये प्रोटीन कंसनट्रेट और आइसोलेट का मिक्सचर है, लेकिन इसके बावजूद भी इसका डाइजेशन इतना सही है ना, मैंने इतना फाइन प्रोटीन नहीं देखा कंसनट्रेट आइसोलेट की रेंज वाले जो प्रोटीन्स होते हैं, अक्सर बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं। ये ना ऐसा है, इसमें स्वीटनर्स पड़े, इन्होंने सही तरीके से डाले, बहुत ज़्यादा मीठा नहीं है और बिल्कुल माइल्ड भी नहीं है। बड़ा बैलेंस में जब आप पीते हो आपको पता लगता है कि यार बिल्कुल एक ना फाइन क्वालिटी वाला प्रोटीन पी रहे हो। बाकी जैसे मैंने बताया कंसनट्रेट आइसोलेट दोनों इसमें दिए गए हैं, जिसमें कि साढ़े चौंतीस ग्राम की स्कूप में सत्ताईस पॉइंट दो ग्राम प्रोटीन ये लोग दे रहे हैं। और आपको तो पता ही है स्पून से अक्सर मैं प्रोटीन को मिक्स करता हूँ और ये बहुत मज़े से होता है। तो कुल मिला के इन्होंने जो प्रोटीन बनाया Whey Protein Pro, सही है ये। मैं तो इनफैक्ट ये काफ़ी ज़्यादा ख़त्म ही कर दिया इसका डब्बा, आखिर में आकर के अब मैं वीडियो बना रहा हूँ उस पर। और इसका वही है कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स इन्होंने इसमें डाले हुए सिक्सटी नाइन एम जी प्रोटीज इसमें है और कंप्लीट अमीनो एसिड प्रोफाइल इन्होंने मेंशन कर रखी है लेबल पर। तो ट्राई कर सकते हो, नीचे मैं लिंक दे देता हूँ, देख लेना आपको कैसा लगता है। निक को मेरे हिसाब से ज़रूर फोर्थ प्लेसिंग पर आना चाहिए था, ना कि हंटर को। हालांकि कई सारी फोटोज़ आप में से कई लोगों ने मुझे भेजी इसमें कि ये दिखाई दे रहा है कि हंटर ज़्यादा बेहतर लग रहे हैं निक वॉकर से, मैंने वो भी चीज़ कंसिडर की है। पर दिक्कत क्या है ना, अलग अलग फ़ोटोज़ अलग अलग परसेप्शन देने लग गई हैं। अगर मैं एनपीसी न्यूज़ ऑनलाइन की फ़ोटोज़ को पकड़ के जज करता हूँ तो मुझे क्लियरली यहाँ पर निक वॉकर ऊपर दिखाई दे रहे हैं। वीडियो को देखता हूँ जो कि Olympia की लाइव स्ट्रीम थी, निक वॉकर ऊपर दिखाई दे रहे हैं। इस फोटो को देख रहा हूँ, हंटर ऊपर दिख रहे हैं। अलग अलग फ़ोटोज़, अलग अलग वीडियोज़, अलग कैमरा एंगल्स, किसी में ज़्यादा शार्पनेस, किसी में कम, किसी के कलर्स नेचुरल नहीं है, किसी के कलर्स बहुत ही अच्छे से है। तो इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन पैदा हो रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ऐसे में सबसे बड़ी चीज़ इस पर कि हम डिपेंड करते हैं वो है ओवरऑल इन दोनों की बॉडी और परफॉर्मेंस इस पिछले शोज़ से अभी तक की। निक की बॉडी हमें पता है ज़्यादा हार्ड रहती है हमेशा ही, हंटर की बॉडी हमेशा सॉफ्ट साइड पर रहती है, स्पेशली उनकी बैक, उनके ग्लूट्स, कहीं पे भी आपको हार्डनेस उतनी नहीं दिखेगी। निक ज़्यादा अच्छे कंडीशन भी थे पूरे लाइनअप में हार्डी के अलावा। आर्नोल्ड क्लासिक में हमने जैसे निक वॉकर देखे थे, मुझे ऑलमोस्ट वैसे ही ये Olympia में भी दिखाई दिए, पर हंटर अपने ऑल टाइम बेस्ट पर तो डेफिनेटली नहीं थे। अचानक से कैसे इन्होंने निक वॉकर को बीट कर दिया, ये बात समझनी बहुत मुश्किल पड़ जाती है। आ, इन दोनों के कंपैरिजन में दोस्तों एक चीज़ मैंने बहुत ही अजीब देखी जब इनका कॉल आउट चल रहा था, ये प्री जजिंग की बात कर रहा हूँ। टॉप पे रहे हैं हार्डी शुपन, ठीक है, परफेक्ट स्कोर मिला है यहाँ पर हंटर लबराडा को, वो बीच में और निक सबसे सेंटर में। अजीब बात यह है कि हार्डी जो कि इन तीनों में टॉप प्लेसिंग लेकर के गए हैं, उनको कोने में डाल दिया। आमतौर पे होता है कि टॉप प्लेसिंग वाला सबसे खतरनाक एथलीट मिडल में रखा होता है और मिडल में उसको रखा हुआ है इस वक्त पे, जो कि फिफ्थ आ रहा है इन सब में सबसे हल्का है। जजिंग किस डायरेक्शन में जा रही है ये बहुत मुश्किल है बता पाना। हार्डी को आपने थर्ड प्लेसिंग दी, आपको पता था इस एथलीट का पोटेंशियल क्या है, साइड में क्यों खड़ा कर रखा है नहीं। इसलिए कई एथलीट्स आजकल बोल के चले जाते हैं कि आईएफबीबी की जजिंग बहुत ही वियर्ड है और सही में बहुत मुश्किल है क्या प्रिडिक्ट मैं करूं और क्या मैं जज करूं इन फोटोज़ को देख करके, क्योंकि जजेस ही यहाँ पर इतने कंफ्यूज नज़र आ जाते हैं। इस बार तो हालत बद से बदतर हो गई। इसके अंदर दोस्तों एक चीज़ और भी ख़राब ये लगी, आईएफबीबी का फिर से वही परफेक्ट स्कोरिंग देने वाला कल्चर, जो कि सही में अब काफ़ी इरिटेटिंग होता जा रहा है। ऐसा लगता है मानो ये आईएफबीबी का नया कल्चर बन चुका है। हम लोगों को इतनी कन्फ्यूजन है कि हंटर जीत रहे हैं निक, इनफैक्ट कई लोग, मैं भी इंक्लूडिंग हंटर लबराडा की साइड पे ना हो कि निक की साइड पे हूँ, चाहे प्री जजिंग चाहे फाइनल्स।
जजेस तो एकदम क्लियर होते हैं। जजेस का तो ऐसा था 20 पॉइंट्स दिए हैं प्री जजिंग में हंटर को, यानी हर एक जज ने पाँच जजेस बैठे थे, सबने चार चार दिए 20 पॉइंट्स मिला के दे दिए, परफेक्ट स्कोर गया है। इसी तरह फाइनल्स में एक परसेंट इन लोगों को डाउट नहीं जाता कि कहीं पे निक वॉकर जीत रहे होंगे या कोई और एथलीट भी जीत रहा होगा। ऑडियंस इतनी कंफ्यूज, वहाँ पर बैठे हुए लोग इतने कंफ्यूज, पर जजेस इतने क्लियर। अब सही में जजिंग समझने का वो टाइम चला गया है, हम लोग सही में इनको नहीं समझ सकते। ये वियर्ड बोलना भी गलत होगा, शायद हम ही लोग इनको नहीं समझ पा रहे हैं। ये ऐसा कहना ही ज़्यादा ठीक रहेगा। मैं सच बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि सभी एथलीट बड़े बड़े पुराने नाइन्टीज़ के या अभी के फिल हीथ, डेक्स्टर हो गए, सबका यही कहना था कि हंटर लब्राडा ऊपर आ कैसे गए। पर जजेस ने हंटर और निक की प्लेसिंग के बीच में नौ पॉइंट्स का गैप डाला है और जजेस के हिसाब से आप इस चीज़ को कंट्रोवर्शियल बोल कैसे गए। दोस्तों Olympia खत्म हुआ ना, बहुत सारी बातें उठी, ये एथलीट कैसे जीत गया, वो कैसे जीत गया। जरा इस पर बात कर लेते, हुआ क्या क्या बातें करी इन एथलीट्स ने, इनके कोचेज ने और इनके फैंस ने। सच बताऊं एथलीट्स ने कुछ भी नहीं बोला, ना हार्डी ने, ना बिग रैमी ने, ना निक वॉकर ने, ना ही ब्रैंडन करी ने। बोला जो भी है इनके कोचेज ने या फिर हम लोगों ने। अब फैंस का ये कहना था और सब लोगों का कि हार्डी के शोल्डर्स में कोई दिक्कत है, जिसके बारे में मैंने पहले ही बात उठाई थी, और उसके बेस पर हैनी रम्बॉट ये बोलते हैं कि जजेस अपना माइंड पहले ही बना चुके थे, जो कि एक बहुत ही वियर्ड चीज़ मुझे भी लगी कि जजेस ने इसका मतलब आज से पहले कभी नोटिस उन शोल्डर्स को नहीं किया इसी Olympia में, वो भी लोगों के बोलने पे और यूट्यूबर्स के बोलने पे किया। ये बात मुझे हैनी रम्बॉट की ओर से थोड़ी अजीब लगी, जिसकी वजह से उनका कहना है कि हार्डी की प्लेसिंग सफ़र कर गई। इस बार अब्दुल्ला भी अपने एथलीट ब्रैंडन करी का पक्ष रखते हैं और कहते हैं कि मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा चल क्या रहा है। 2019 में जब ब्रैंडन जीते, मैंने पूछा इन जजेस से कि क्या और करना चाहिए हमें लगातार जीतते रहने के लिए, जजेस ने बोला कंडीशन और आओ। 2020 में मैं कंडीशन लेकर आया अपने एथलीट को, फिर जजेस ने उनको हरा दिया। दोबारा पूछते हैं जजेस से कि क्या करना चाहिए अब, जजेस बोलते हैं अब साइज़ लेकर आओ। इस बार साइज़ लेकर के आया पंद्रह पाउंड्स और हैवी करके लाया, पर फिर ब्रैंडन करी को इन्होंने हरा दिया। तो अब्दुल्ला होगा कंफ्यूज। इसमें कंफ्यूज होने वाली बात क्या थी, जब आप कंडीशन एथलीट्स के साथ खड़े होगे तो जजेस यही तो कहेंगे ना कि कंडीशन आओ। अगले साल जब आ गया एक बड़ा एथलीट और वो मिस्टर Olympia बन रहा है और वो कंडीशन भी था, तो जजेस क्या बोलेंगे, कंडीशनिंग तो सही है, अब साइज़ भी लेकर आओ। और इस बार ब्रैंडन साइज़ लेकर आया और देख लो क्या उनकी सेकंड प्लेसिंग नहीं आई, कितना करीब थे वो बिग रैमी के। तो ये अब्दुल्ला कंफ्यूज हो जाते हैं, या फिर हैनी रम्बॉट का ये कहना कि जजेस पहले से ही अपना माइंड बना चुके थे। देखो मानता मैं भी हूँ कि जजेस बहुत ही ख़राब आजकल जजिंग करने लग गए हैं, वियर्ड चीज़ें हो रही हैं, पर इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली और गलत ठहराने वाली बात मुझे नहीं लगती। यार कंपटीशन लगातार बदल रहा है तो जजेस भी अलग अलग बातें बोलेंगे ही। कंपटीशन इसी पे तो निर्भर करता है ना, आसपास के एथलीट्स कैसे हैं, और जजेस उन्हीं से तो कंपेयर करके आपके एथलीट को जिताएंगे। तो उन्होंने ब्रैंडन के लिए हर बार अलग अलग बातें बोली, और अगली बार ऐसा भी हो सकता है कि ब्रैंडन करी जीत ही जाए, बिग रैमी को फाइनली हरा दें, क्योंकि ब्रैंडन लगातार इंप्रूव करते जा रहे हैं और रैमी डेफिनेटली नहीं कर रहे।
यहाँ पर इसीलिए आप बहुत ही आसानी से पकड़ पाओगे कि क्यों ब्रैंडन के लेग्स इंप्रूव नहीं हो रहे, क्योंकि उनके कोच का कहीं से कहीं तक ध्यान ही उस पर नहीं है। जजेस के कहने से कंफ्यूज तो हो जाते हैं, पर लेग्स की बात उन्होंने कहीं से कहीं तक नहीं लिखी। तो ये ज़रूर पता लगता है कि अब्दुल्ला इसको कोई इशू मानते ही नहीं है। तो ज़ाहिर है अब्दुल्ला कोई बहुत स्मार्ट कोच नहीं है, जबकि जजेस ने ये बात बोली थी कि इस साल उनको और बड़ा लाना है ब्रैंडन को, तो बड़ा तो ले आए, पर कंडीशनिंग क्यों ऑफ करवा दी? वो ये थोड़ी ना कह रहे थे कि ब्रैंडन को ऑफ लाओ। अभी अगर ब्रैंडन पिछले साल जितने कंडीशन होते और ज़्यादा बड़े तो ब्रैंडन इस बार थे ही, तो बिग रैमी और उनके बीच का गैप कितना कम रह जाता है, ये सोचने वाली चीज़ है। हैनी रमबॉट भी कह रहे हैं कि वो समझ गए गेम को कि हाँ भाई साइज़ का गेम तो चल रहा है, अगले साल हार्डी को हम भी बड़ा तो लेकर आएंगे, साइज़ पे वो भी स्विच कर गए, क्योंकि पूरी दुनिया को पता है यार, कोई सिंपल सी चीज़ है, बिल्कुल समझ नहीं है। पर इसका मतलब ये तो नहीं निकलता कि हार्डी शुपन आपको ऑफ दिख जाएंगे अगले साल। वो एथलीट आज तक ऑफ नहीं आया स्टेज पे, चाहे कोई भी स्टेज हो। ब्रैंडन तो इस साल ऑलमोस्ट वही ऑफ कंडीशनिंग लेकर के आगे, क्योंकि उनको कोच को लगता है कि साइज़ बढ़ाना है तो सिर्फ साइज़ ही बढ़ाना है। तो अब्दुल्ला मुझे लगता है बस वही है कि परेशान ज़्यादा रहते हैं और कंप्लेंट करते रहते हैं, इवन तो उनका एथलीट कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है हर साल। चलो बहुत ज़्यादा हमने नेगेटिव बातें कर ली, मुझे खुद अच्छा नहीं लगता असल में, मैं तो चाहता हूँ कुछ अच्छा अच्छा आपको बताऊँ। इस बार दोस्तों हमने क्या अच्छा देखा इन सारे एथलीट्स में पिछले साल के मुकाबले, ज़रा इस पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले बिग रैमी से स्टार्टिंग करना चाहूँगा। रैमी की लोअर बॉडी ज़्यादा शार्प थी और ज़्यादा टाइट थी, भले वो पूरी ओवरऑल बॉडी उतनी अच्छी ना आई उनकी। अब ये उनकी मसल मैच्योरिटी का कमाल था जो कि हमने देखा, लेकिन एक चीज़ और अच्छी देखी कि वो वैक्यूम करने की भी कोशिश कर रहे थे। रैमी यार 290 पाउंड से ऊपर के एथलीट हैं, ज़रा सा गट नहीं निकलता उनका। मैंने पहली बार ऐसा कोई मास मॉन्स्टर देखा है और वेस्ट एकदम कस लेते हैं, इसके लिए तो उनको फुल मार्क्स जाते हैं और वैक्यूम करना अपने आप में बड़ी बात है। दूसरी अच्छी चीज़ हम लोगों ने देखी ब्रैंडन करी के साथ में कि करी ने अपना जो मास इंप्रूव किया ओवरऑल, और शोल्डर्स मुझे उनके बहुत अच्छे लगे। क्रैब मोस्ट मस्कुलर वाली बात मैंने आपको बताई जो कि बहुत टाइम से मिस कर रहे थे इस गेम में, कोई भी अच्छा नहीं कर पाता, ब्रैंडन ने इस बार वो करा। हार्डी के लेग्स ज़रूर इस साल डाउन साइज थे अगर आप 2019 के हार्डी शुपन से उनको कंपेयर करो, लेकिन अपर बॉडी में उन्होंने लगता है कि मास इंप्रूव किया, क्योंकि ओवरऑल हार्डी पिछले साल से इस बार हैवी तो आए थे। चेस्ट उनकी ज़्यादा फुल थी और उसमें स्ट्राइशन बहुत ही अच्छे लग रहे थे, साइड चेस्ट पोज इसलिए हार्डी के इस बार अच्छे थे पिछले साल से, तो इंप्रूवमेंट उन्होंने भी किया और बैक उनकी ज़्यादा टाइट थी। हंटर लबराडा, हंटर के पापा इस बार स्पॉन्सर थे Olympia के, जो कि हर साल ही होते हैं, यानी कि लबराडा, और इसी वजह से कई लोगों ने कहा कि इसीलिए उनको फोर्थ प्लेसिंग मिली है, मतलब नेपो किड उनको बोलना शुरू कर दिया। लेकिन मेरा इस चीज़ पे थोड़ा सा अलग टेक है। देखो स्पॉन्सर्स तो बहुत सारे होते हैं जो कि जिनके एथलीट्स Olympia में खेलते हैं और सभी शोज़ में ऐसा होता है। इस बार का एग्जांपल ले लेते हैं, इवोजन ने भी स्पॉन्सर किया था, मेन स्पॉन्सर था इस बार के Olympia का, लेकिन क्या हार्डी शुपन फर्स्ट आ पाए? चलो उनको छोड़ दो, आंड्रे ड्यू वो तो टॉप फाइव में भी नहीं आए। तो I think sponsors का उतना रिलेशन तो नहीं होता, क्योंकि ऐसा तो कई बार हुआ है और आज आगे भी होता ही रहेगा कि उन्हीं के एथलीट्स खेलते हैं, मेन स्पॉन्सर्स के, टाइटल स्पॉन्सर्स, छोटे स्पॉन्सर्स, सभी के एथलीट्स खेलते हैं Olympia में और सभी शोज़ में ऐसा है, पर उन एथलीट्स को हर बार विक्ट्री तो नहीं मिलती।
लगता है ऐसा सुनने में बिल्कुल कि लॉजिक दिखता है इस चीज़ के पीछे, बट फिर ऐसा होता है कि जैसे बिग रैमी इस बार जीते तो उनका स्पॉन्सर सबसे बड़ा स्पॉन्सर होता है इस बार के Olympia का, जो कि उनको मदद कर देता शायद, पर ऐसा हुआ नहीं। ये मेरा टेक था और बस दोस्तों यहाँ पर ही वीडियो को ख़त्म करता हूँ, बहुत लंबी हो जाती है हमेशा की तरह, लेकिन उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी, कुछ डिफरेंट जानने को मिला होगा इसमें भी। बस मिलते हैं अब अगली वीडियो में और नए शो में जो कि आने वाला है चौबीस तारीख को, और शॉन क्लैरिडा उसमें अपना डेब्यू करने वाले हैं मेंस ओपन में, और मैं उम्मीद करूंगा अच्छा ज़रूर करेंगे, बट हाँ हमें कई सारी उनमें कमियां देखने को मिलेगी क्योंकि अब वो ओपन क्लास के अंदर आ चुके हैं और यहाँ पर बड़े बड़े एथलीट्स दिखने वाले हैं। तो शॉन में वो कमियां दिखेंगी जो कि आज तक टू ट्वेल्व में हम नज़रअंदाज करते आए थे या नोटिस ही नहीं कर पाए थे। लेकिन हाँ, मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा कंडीशन एथलीट होने के नाते शॉन क्लैरिडा को उस चीज़ का एक अच्छा इनाम ज़रूर मिले और उनको नोटिस किया जाए। मेरे तो one of the favourite athlete है शॉन। आप बताना आप कितने एक्साइटेड हो उनके लिए। दोस्तों बस मिलते हैं उस वाली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।